Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे मुहर्रम स्पेशल गुड़ के मीठे रोटियां, इसे रोट भी कहते हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। आप भी परफेक्ट से रेसिपी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सकें। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। एक बाउल ले लेंगे, उसमें एक कप ग्रेट किया हुआ गुड़ है, ये गुड़ को तुरुप को डाल लीजिए। ये मेज़रमेंट एक कप है। मैं मीठा ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, आपको मीठा ज़्यादा पसंद होगा तो डेढ़ कप जितना गुड़ डाल लीजिए। इसमें ऐड कर देंगे एक कप से थोड़ा कम पानी। अब गैस को ऑन कर देंगे, हाई फ्लेम पे रखें, ये गुड़ को मेल्ट होने देंगे। इसमें एक तार की या दो तार की चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक गुड़ को हम पिघलने देंगे। बस एक आधा मिनट में पिघल जाएगी। हम ग्रेट करके डालने से, तुरुप के डालने से जल्दी ही हो जाएगा। फोड़ के डाल के गुड़ को पिघलाना होगा तो टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इसी तरह आप तुरुप के डाल लीजिए। अभी देखो पानी में गुड़ अच्छा सा मेल्ट हो गया है। अब ये पैन को साइड में रख देती हूँ। नेक्स्ट अगला प्रोसेस देखेंगे। अब एक पैन ले लेंगे, पैन को गर्म होने देंगे क्योंकि गैस ऑन पे ही है। अब इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन टेबलस्पून जितना घी। घी को मेल्ट होने देंगे। इसमें थोड़ा घी ज़्यादा ही लगेगा तभी अच्छी बनेगी रेसिपी। इसमें बिल्कुल ऑयल का यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ घी से ही बनाते हैं। अब इसमें थोड़ी सी कटी हुई काजू, थोड़ा सा कटा हुआ बादाम ऐड कर रही हूँ। इसी तरह छोटे छोटे पीसेस करके डाल लीजिए। और चाहे तो यहाँ पे चिरंजी, आप पिस्ता को भी ऐड कर सकते हैं। मैं तो सिर्फ काजू बादाम ही डाली थी। अब ये फ्राई कर लेंगे, लो फ्लेम पे रख के ये कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे काजू बादाम को। अभी काजू बादाम अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें नेक्स्ट हम ऐड कर देंगे तरबूज के बीज। एक बार अच्छे से धो के डाल लीजिए तरबूज के बीज को। अभी बीज को ऐड कर देंगे, गैस को ऑफ कर देंगे बीज को ऐड करने के बाद, नहीं तो ज़्यादा जल जाएगी। अब चलाते रहेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे वन बाई फोर्थ कप जितना तुरपा हुआ नारियल। इसी तरह बारीक तुरप के डाल लेना है नारियल को। नारियल की क्वांटिटी थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स भी अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। अब एक आधा मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। गैस को बंद करके है, इस बात की ध्यान रख लीजिए, नहीं तो ये नारियल जल्दी ही जल जाएगा। आधे मिनट के लिए फ्राई कर दी थी। अब एक बाउल ले लेंगे। बाउल में ये सारे इंग्रेडिएंट्स को निकाल देंगे फ्राई करके रखे हुए। बाउल थोड़ा बड़ा ही ले लीजिए बर्तन को, क्योंकि नेक्स्ट सारे जो इंग्रेडिएंट्स हमें फ्राई करके इसमें ही डालेंगे, इसके लिए बड़ा ही बाउल लेना है। वह पूरा ऐड करने के बाद काजू, बादाम, नारियल, ये बीज, तरबूज के बीज सब निकालने के बाद एक ही पैन में हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। गैस को ऑन कर देंगे। पैन में दो से डेढ़ टेबलस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। घी को मेल्ट होने देंगे। ये घी मेल्ट होने के बाद इसमें डेढ़ कप जितना गेहूं का आटा ऐड कर लेंगे। अब एक गेहूं का आटे को भी लो फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए गेहूं का आटा हल्का सा कलर चेंज होने तक, अच्छे से खुशबू आएगी तब तक हम भूनेंगे। गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे ही रखना है, नहीं तो आटा जल जाएगा, इस बात की ध्यान रख लीजिए। आप मीडियम फ्लेम पे रखेंगे तो लगातार चलाते ही रहिए, जलने के चांस होगा तो गैस के फ्लेम को लो फ्लेम पे कर लीजिए, ऐसा भी कर सकते हैं आप। अभी देखो कलर चेंज हो गया है गेहूं का आटा, अच्छे से स्मेल भी आने लगी है। गैस को ऑफ कर देंगे। अभी आटे को ये बड़े बाउल में निकाल लेंगे। जो फर्स्ट हम ये काजू बादाम सब डाल के रखे हुए यही बाउल में ऐड कर देंगे ये भुना हुआ आटे को। अभी पैन को क्लीन करके ले लेंगे क्योंकि थोड़ा आटा लग के है, तो टिश्यू पेपर लेके क्लीन कर लीजिए। दोबारा से गैस को ऑन कर देंगे। अब ये पैन में डेढ़ से दो टेबलस्पून घी ऐड कर लेंगे। घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद इसमें एक कप जितना सूजी ऐड कर लेंगे। ये बारीक वाली सूजी ही है, जैसा हम रवा लड्डू, सूजी के लड्डू बनाते हैं वही सूजी है ये। ऐड कर देंगे। इसको भी लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के लगातार चलाते हुए ये भी अच्छा सा कलर चेंज होना है, अच्छे से खुशबू आने तक हम फ्राई कर लेंगे चलाते हुए। बस ये फ्राई होने में दो मिनट का टाइम लग जाएगा। आप लगातार चलाते ही रहिए, नहीं तो जल जाएगा ये सूजी। देखो आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम ये बाउल में निकाल लेंगे ये सूजी को भी, भुनी हुई ये सूजी को। ये सारे इंग्रेडिएंट्स निकाल के रखे हुए वही बाउल में निकाल लेंगे। अब इस साइड में रख देंगे। अब एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें हाफ टी स्पून सौंफ, चार से पाँच इलायची ऐड कर लेंगे। कभी भी गुड़ के रेसिपीज़ बनाने के टाइम सौंफ डालेंगे तो इसका फ्लेवर अच्छा सा रहेगा, स्पेशली गुड़ के रेसिपीज़ में। अब ये इलायची और ये सौंफ को ऐड कर देंगे। ये क्वांटिटी कम है इसलिए ग्राइंड नहीं होएगा, इसलिए हम थोड़ा सा सूजी या आटा डाल देंगे इसमें। डाल के ग्राइंड कर लेंगे तो अच्छा सा ग्राइंड हो जाएगा। इसे मैं ग्राइंड कर देती हूँ, जितना हो सके उतना बारीक पीस देंगे। ये इलायची हम डायरेक्ट ऐसा ही डाल देते हैं तो इसके छिलके रहते हैं वो बच जाएंगे। आप चाहे तो निकाल सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट डाल सकते हैं, मैं तो निकाल देती हूँ। अब डालने के टाइम ही छिलके निकाल के भी सिर्फ बींजियों को भी डाल के ग्राइंड कर सकते हैं। अब ये छिलके मैं निकाल देती हूँ। ये छिलकों को आप चाहे तो चाय में भी ऐड कर ले सकते हैं। अब ये पाउडर को ऐड कर देंगे इसमें।
से फ्लेवर अच्छा सा रहेगा, ऐसा फ्रेश हम ग्राइंड करके डाल लेंगे तो अब इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून जितना खसखस। खसखस आपके पास नहीं होगा तो अवॉइड कर सकते हैं। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स करने के बाद एक गुड़ की चाशनी को ऐड कर लेंगे। गुड़ की चाशनी छान के डाल लीजिए क्योंकि गुड़ में कुछ कचरा रहेगा, इसलिए हम इसको छान के डाल देंगे। एक ही बार पूरा नहीं डाल लीजिए, फर्स्ट आधा डाल देंगे, एक बार मिक्स कर देंगे, दोबारा से बची हुई चाशनी को ऐड कर लेंगे। अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स होने तक ये आटा सब गर्म ही है, इसलिए चम्मच लेके मैं मिक्स कर रही हूँ। अब बची हुई ये चाशनी को भी ऐड कर देंगे इसमें।
अभी दोबारा से अच्छे सा मिक्स होने तक मिक्स कर लेंगे। चम्मच से ही मिक्स कर देती हूँ, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो हाथ से मिक्स कर दूँगी।
प्रोसेस थोड़ा लेंथी दिखेगा फ्रेंड्स, बट बनाना बहुत आसान है। आप परफेक्ट से रेसिपी बना सकते हैं ये। अब ये सारा निकाल देती हूँ मैं हाथ से ही, ये अच्छा से मिक्स कर देती हूँ। चम्मच से ज़्यादा सही से मिक्स नहीं होएगा, इसलिए हम हाथ से ही मिक्स कर देंगे। देखो इसी तरह अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको ढक के रख देंगे। अब इसको ढक के एक घंटे के लिए छोड़ देना है। ये घंटे के बाद और अच्छा सा सख्त हो जाएगा क्योंकि हम ये चाशनी डाले थे, सूजी फूलेगी पूरी, वो चाशनी को ऑब्ज़र्व करके अच्छा सा थिक हो जाएगी। ये meethi roti के डो को अच्छे से मसलते हुए मिक्स करने के बाद अब ढक देंगे, एक घंटा छोड़ देंगे। घंटे के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। एक घंटा हो गया है, देखेंगे, देखो ये डो अच्छा सा सख्त हो गया है। एक बार अच्छा सा मिक्स कर देंगे फर्स्ट। मिक्स करने के बाद ज़रूरत पड़ने पर इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लेंगे, क्योंकि इतना सख्त होगा तो आटा रोटी बनाने के लिए नहीं आएगा, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा दूध डाल लेंगे। अब दूध नहीं डालना चाहे तो अब चाशनी बनाने के टाइम ही
थोड़ा पानी ज़्यादा डाल लेके चाशनी बना लीजिए, थोड़ी पतली चाशनी। इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर देती हूँ, एक बार मिक्स कर देंगे। एक ही बार दूध भी ज़्यादा नहीं डाल लीजिए, नहीं तो डो पतला हो जाएगा। डो पतला हो जाएगा तो फिर प्रोसेस ज़्यादा हो जाएगा, फिर आटे को और सूजी को फ्राई करके फिर मिलाना पड़ेगा, फिर थोड़ा सा गुड़ भी डालना पड़ेगा, सब प्रोसेस ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए देख के डाल लीजिए डालने के टाइम ही। गरम करके ठंडा किया दूध है, आप दूध भी चाशनी भी नहीं डालना चाहे तो आप पानी को भी गरम करके ठंडा करके डाल सकती हैं। अभी दो परफेक्ट है। लड्डू बनाएंगे तो लड्डू बनना है वो परफेक्ट है। मेरे चैनल में नए होंगे तो प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करूँगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।
बटर पेपर या पालतीन पेपर ले लीजिए। मैं यहाँ पे पालतीन पेपर ले रही हूँ, सबके पास अवेलेबल रहेगा। अब गार्निश के लिए काजू बादाम और थोड़ा सा घी साइड में रख लेंगे। अब प्रोसेस देखेंगे, थोड़ा सा ये डो ले लेंगे, इसी तरह लड्डू बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा बड़ा डो नहीं बना लीजिए, ये रोटी ज़्यादा नहीं बड़ी रहेगी। ज़्यादा रोटी बड़ी बनाएंगे तो हमें पलटने के टाइम टूट सकती है, इसलिए हम छोटी ही रोटी बना लेंगे। थोड़ा सा घी अप्लाई करके ये डो के बाल को रख देंगे। अब ऊपर से एक पालतीन पेपर डाल के हाथ से इसी तरह हम प्रेस कर देंगे। अब ये पालतीन पेपर निकाल देंगे। इसका शेप सही से नहीं आया हुआ है तो हम इसे एडजस्ट कर देंगे, क्योंकि हम इसमें ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स डालने से इसी तरह होता रहता है। इसको अच्छा सा इसी तरह एडजस्ट करना है। खिले हुए सब नीट कर देंगे। इससे ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, इसका इतना मोटा ही ये रोटी को बना लेंगे। अब ऊपर से गार्निश कर देंगे काजू बादाम से, और चाहे तो इस पर नारियल और खसखस को भी आप ऐड कर सकते हैं। बिना गार्निश करके भी ये रेसिपी बना सकते हैं। अब तवा ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। तवे को मीडियम फ्लेम पे रख के गर्म होने देंगे, बहुत ही ज़्यादा गर्म नहीं होना है। अब इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा घी। अभी घी ऐड करने के बाद बना के रखी हुई ये रोट को ऐड कर लेंगे। लो फ्लेम पे रख के ये रोटी को सेकना है, दोनों साइड्स भी हल्का सा कलर चेंज होने तक। लो फ्लेम पे ही रख के सेकना है, नहीं तो जल्दी ही जल जाएगी। और हम जैसा रोटी बनाते हैं उसको उलटते पलटते रहते हैं, उसी तरह इसको बिल्कुल नहीं करना है। ये थोड़ा सा भी गर्म हो जाएगा तो ये डो टूट सकती है रोटी, इसलिए हम हल्का सा इसको पलटना है। लो फ्लेम पे रख के दोनों साइड्स भी कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। अभी हल्का सा कलर चेंज हो गया है तो मैं पलट देती हूँ। सावधानी से पलट लीजिए, नहीं तो टूट सकता है। अभी देखो हल्का सा कलर चेंज हुआ है। नेक्स्ट टाइम और एक आधा मिनट के लिए रख देंगे। इसको पलट देती हूँ दोबारा से, क्योंकि नीचे साइड से थोड़ा सा कम जला था, ऊपर तो थोड़ा जल गया है, अब देख सकते हैं। बस इतना ही। अभी तवे से डायरेक्ट हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये गरम पे बहुत ही नरम रहेगा, ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सख्त हो जाएगा, इसलिए हम ये प्लेट में खुला करके ही डालना है।
इसी तरह हम रोटियों को बना लेंगे। meethi roti है, लास्ट में छोटी रोटी बची थी तो मैं बना दी थी। इसी तरह जैसा प्लेट में दिखा रही हूँ इसी तरह खुला करके रोटियों को डालना है। रोटी पे और एक रोटी नहीं डालना है, नहीं तो टूट सकती है।
अच्छा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद अब ये कंटेनर में डाल के चार से पाँच दिन रख के खा सकते हैं। रोटी में घी और गुड़ ज़्यादा डालेंगे तो बहुत दिन तक स्टॉक रख सकते हैं। ये तो तीन चार दिन के लिए ही है। आप और ज़्यादा मीठा डालेंगे तो ये दस से पंद्रह दिन तक भी रख के खा सकते हैं। देखिए ना फ्रेंड्स, कितना आसान है। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए इस रेसिपी को। आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.